नमस्ते, जय हिंद, शुक्रिया आपका फिर से। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि मेरा नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुँचे। आज मैं आपको लाया हूँ SALCON the VERANDAS में one of the best luxurious condominium में GOLF COURSE ROAD की। ये आपको मैं लिफ्ट लॉबी दिखा रहा हूँ, आपको लिफ्ट दिख रही है, ये पर्सनल लिफ्ट है हर अपार्टमेंट की, एक फ्लोर पे दो अपार्टमेंट है। ये इसकी मेन एंट्रेंस है जो मैं आपको मेन डोर दिखा रहा हूँ। और उसके बाद ये अपार्टमेंट की लुक आती है जब आप एंटर करते हैं तो लेफ्ट में आपको कवर्ड्स दिख रही होंगी या ये डिज़ाइन दिख रहा होगा, हर अपार्टमेंट पे ये है। और इसमें एंटर करते ही ये रूम आता है। सो, मैं 5 BHK अपार्टमेंट आपको दिखा रहा हूँ जिसका साइज़ है 5400 स्क्वायर फीट और इसकी कॉस्टिंग कहीं आती है 9.5 CR और रेंटल आता है 2 plus maintenance, 220 plus maintenance, 250 plus maintenance. हर किसी की अपनी अलग डिमांड है। और ये इसका वॉशरूम है। और जो VERANDAS में साइज़ है वो, अ, 4400 स्क्वायर फीट में 4 BHK, 5400 square feet में 5 BHK and 6400 square feet में 6 बेडरूम। तो रेंटल स्टार्ट होता है 180, 190 प्लस मेंटेनेंस से लेकर 250 प्लस मेंटेनेंस। और ये इसका गेस्ट वॉशरूम, पाउडर रूम। और कॉस्टिंग स्टार्ट होती है कहीं 7.34 से लेकर अप टू 12 CR तक पेंट हाउस। ये इसका ड्राइंग एरिया है जहाँ मैं खड़ा हूँ, डाइनिंग एरिया। मैं आपको अभी डाइनिंग एरिया भी दिखाऊंगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। और अगर कुछ भी आपको वीडियो में कुछ कमी रही तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना ताकि मैं उसको इम्प्रूव करूँ। ये सलूजा बिल्डर ने बनाया हुआ है जो साउथ दिल्ली के बिल्डर हैं। ये आपको मैं किचन दिखा देता हूँ इसकी। साइज़ काफ़ी अच्छा है इसमें। मैग्नोलियस अरालिस के बाद अगर कोई कॉन्डोमिनियम आता है लग्जरियस तो VERANDAS ऐसे ही है, जिसका रेंटल भी हाई है और परचेज़ में अगर आउटराइट पे लेंगे तो वो भी कॉस्टिंग काफ़ी पड़ती है, क्योंकि 740, 730 में कहीं आपको 4 BHK मिलता है जिसका साइज़ है 4400 स्क्वायर फीट। ये आपको सर्वेंट रूम के लिए एंट्री है सर्वेंट्स की। अप्लाइंसेस इसमें लोड ही हैं, पहले से मतलब बिल्डर ने लगा के दिए हैं। बालकनी मैं आपको दोनों दिखाऊंगा, टू साइड ओपन अपार्टमेंट, दो साइड दोनों बालकनी है जो कि हर रूम से अटैच है। इसका मैं आपको सेकंड रूम दिखा रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको बालकनी दिखाऊंगा, काफ़ी ह्यूज और रनिंग बालकनी दोनों साइड पे।
काफ़ी इंप्रेसिव साइज़ है VERANDAS का। आप किसी भी साइज़ में जाएंगे, 4400 स्क्वायर फीट में जाएं, चाहे आप 64 में जाएं, चाहे 5400 स्क्वायर फीट में जाएं, लोडिंग काफ़ी कम है। और रूम साइज़ और वॉशरूम साइज़, मतलब अपार्टमेंट का साइज़ काफ़ी अच्छा निकाला हुआ है। ये आपको वॉशरूम सेकंड रूम का पता लग रहा होगा। अब मैं आपको इसका थर्ड रूम दिखा रहा हूँ। इसका साइज़ है 5400 स्क्वायर फीट। रेंटल का स्टार्ट होता है two, two forty, two twenty plus maintenance में। कोई डेस्परेट हो सकता है रेंट के लिए तो आपको हो सकता है कोई सस्ती डील मिल जाए। ये इसका थर्ड रूम है। और मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है, अगर आपको कुछ भी क्वेरी हो तो आप मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ये इसका थर्ड रूम का थर्ड वॉशरूम है। इसके बाद मैं आपको मास्टर बेडरूम दिखाऊंगा। ये स्पेस छूटा हुआ है, इन्होंने मिरर लगा रखा है यहाँ पे। आप मंदिर, बार या कुछ भी अपना बनाना चाहे तो आप बना सकते हैं और अपने टेस्ट के हिसाब से उसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये इसका मास्टर बेडरूम है, मास्टर बेडरूम है। तो आपको मास्टर बेडरूम का साइज़ पता लग रहा होगा, काफ़ी इंप्रेसिव साइज़ है मास्टर बेडरूम का। जो भी काम आपको दिख रहा है वो सब बिल्डर ने कराया हुआ है। इस कॉन्डोमिनियम का नाम है, इस सोसाइटी का नाम है SALCON the VERANDAS, जो कि GOLF COURSE ROAD पे है। ये आपको मास्टर बेडरूम का साइज़ दिख रहा होगा। ये इसके मास्टर बेडरूम का मास्टर वॉशरूम है, काफ़ी इंप्रेसिव साइज़ है। ये इसका फिफ्थ बेडरूम है राइट में। वुडन फ्लोरिंग सब में दे रखी है, फॉल सीलिंग दे रखी है, वी आर वी यूनिट्स हैं, वी आर वी ए सी हैं। और लोकेशन बहुत ज़बरदस्त है VERANDAS की। मैंने लास्ट बार वीडियो बनाया था वो 4 BHK का बनाया था, तो मैं किसी को दिखाने आया था तो मैंने सोचा आपको 5 BHK का साइज़ और उसका वीडियो दिखा देता हूँ। ये इसकी लेफ्ट साइड की पूरी रनिंग बालकनी है जो कि इन रूम से अटैच है, फर्स्ट सेकंड एंड उसके आगे वाले रूम से, बाकी उसकी ड्राइंग डाइनिंग और दूसरे रूम की। ये सामने आपको दिख रहा है, ये है ला लगून, ये भी GOLF COURSE ROAD पे लोकेटेड है। ये तीनों रूम की इस तरफ के रूम्स की इससे बालकनी अटैच है, इससे रूम तीनों अटैच हैं। बाकी उस तरफ के ड्राइंग डाइनिंग और दो रूम जो उधर हैं वो उस वाली बालकनी से अटैच है। तो आप देख सकते हैं कितनी इम्प्रेसिव और रनिंग ह्यूज बालकनी है। अब मैं आपको इसकी दूसरी बालकनी भी दिखा देता हूँ एक बार। मैं इसलिए बाद में वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि रनिंग बालकनी तो मैंने सोचा था कि बाद में आपको एक ही बारी एक व्यू दे दूँ।
सामने आपको क्रेस्ट दिख रहा होगा, then लाल लगून के टावर और उसके पीछे सन सिटी है। देन ये आपको VERANDAS के और भी टावर है। ये आपको लोन दिख रहा होगा। सामने रैपिड मेट्रो का पूरा आपको मेट्रो स्टेशन पुल दिख रहा होगा। और यहाँ पे अपार्टमेंट कोई डेक के साथ है, जिसको ये आप देख रहे होंगे ओपन डेक है, कोई कई क्लोज डेक है, जिनकी कॉस्टिंग उसके आपसे बनती है। तो ये आपको रैपिड मेट्रो स्टेशन दिख रहा होगा सामने, रैपिड मेट्रो का सामने आपको जो बड़ी सी बिल्डिंग दिख रही है, चार टावर, वो आईरियो के प्रोजेक्ट है, आईरियो ग्रैंड हयात। और एक बार मैं आपको फिर से व्यू दिखा देता हूँ। सामने GOLF COURSE ROAD है, ये लोकेटेड बिल्कुल bang on golf course road है। बाकी होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और कुछ भी अगर पूछना है तो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है, मुझे कॉल करके कुछ भी इंक्वायरी ले सकते हैं। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत तो लगती है, बट मैं सोचता हूँ कि आपको दिखा दूँ कि GOLF COURSE ROAD में जितने भी अपार्टमेंट हैं आसपास के जो भी हैं, उसमें आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।